मम्मी जरा फेविकोल ला दो। ये आ गया फेविकोल। मम्मी जरा सरसों का तेल भी ला दो। मम्मी जरा कोलगेट ला दो। मम्मी जरा कोलगेट ला दो। मम्मी जरा फेविकोल ला दो। ब्लैक हेड्स हटेंगे ना मम्मी, इसलिए हमें डी I Y करना है ना, सब कुछ मिक्स कर लेते हैं एक बार में। चलो, हमें पता ही नहीं होता कि हम अपने जो भी मिक्स कर रहे हैं, बस मतलब मिक्स करना है और कुछ इतना बड़ा बना लिया है और पता ही नहीं है क्या है और लगा लिया स्किन पे, और अगले दिन देखा मुंह पे एक तनी क्या क्या तो निकल कर आ गया। तो इसलिए पहले से ही ध्यान दीजिए कि आप स्किन पर क्या लगा रहे हैं, वो लगाने लायक है भी कि नहीं। जरूरी नहीं है कि डी I wise आप जो बना रहे हो वो सही ही हो। मिक्स करने से पहले, बनाने से पहले जानिए आपकी स्किन को क्या चाहिए। स्किन ऑयली है, कॉम्बिनेशन है, सेंसिटिव है, ड्राई है, क्या है स्किन, आपको पता होना चाहिए। उसके अकॉर्डिंग आप अपनी डी I wise ready कीजिए। ओके, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। वीडियो में आपको चार चीजें मिलेंगी। पहला है body wash, दूसरा है कोहनी में अगर ब्लैकनेस है तो ये करिए, तीसरा है body scrub. Body scrub ऐसे आप फेस पे भी लगा सकते हैं। तो फोर्थ है आइस क्यूब। स्किन जल रही है क्या अंदर से? चलिए बनाते हैं। body wash के लिए मैंने लिया है कच्चा दूध और मैंने लिया है पिंच ऑफ टर्मरिक। देख लीजिए कितनी सी ज़रा सी टर्मरिक है, और दूध की क्वांटिटी भी देख लीजिए, ठीक है। तो मैं पिंच ऑफ टर्मरिक ये मिक्स कर लूँगी इसमें, ठीक है। हाँ जी, तो मार्केट में बहुत सारे शावर जेल वगैरह हैं, अवेलेबल हैं, आप बहुत अच्छे अच्छे खरीद सकते हैं। पर आप जितना प्रकृति से जुड़े रहेंगे उतना अच्छा है। लॉन्ग टर्म में कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी, साइड इफेक्ट कभी नहीं मिलेगा आपको, और ये इस इंस्टेंट ग्लो देगा।
आपको पार्टी में जाना है, आपको लहंगा पहनना है, शॉर्ट्स पहनना है, कुछ भी पहनना है, आप इसको एक बार लगाइए, फिर बताइए कैसा लगा। कमेंट्स जरूर करना, ये लगाने के बाद करना, पर मैं पहले नहीं बोल रही हूँ। हाँ जी, तो दूध है इसमें और इसमें है टर्मरिक, बस दो चीजें हैं। बहुत अच्छा, वो घर में ही मिल जाएगा, और बनाइए और लगाइए और कमेंट करिए, ठीक है। तो उसमें है कच्चा दूध। कच्चा दूध में लैक्टिक एसिड होता है। लैक्टिक एसिड स्किन को, हमारी जो फर्स्ट लेयर है उसको क्लीन करता है और जो हमारे जो सेल्स हैं उसको रिपेयर करता है। उससे हमारी स्किन में ग्लो आता है और हमारे जो पिगमेंटेशंस है, दाग धब्बे हैं, वो रिड्यूस होते हैं धीरे धीरे। और सेकंड है इसमें टर्मरिक। टर्मरिक तो एंटीसेप्टिक, कोई घाव है स्किन पे या स्किन में ब्लैकनेस है या सन टैन हो रखा है, तो टर्मरिक तो बहुत लाभकारी है। इसको लगाइए और बस फिर देखिए। मैं मलाई ले रही हूँ, सॉल्ट जरा सा ही लेना आप लोग भी। और ये लिया है मैंने शुगर। शुगर को मैंने पीस लिया था, ठीक है, पूरा मिल जाता है, ये शुगर है। शुगर को मैं इसमें मिक्स कर लूंगी। नीचे कुछ कपड़ा रख लें, उसके ऊपर आता जाए वो, और अपनी कोहनी पे रगड़ते जाओ आप, ठीक है। फिर मेरे पास ये कॉफ़ी है, ठीक है, बहुत जरा सी ली है, उसमें मैं दूध मिक्स कर लूंगी। फिर आप इसको लगा के छोड़ दीजिए, दूध ज़्यादा मत मिक्स करना। लिए तो कोहनी की जो ब्लैकनेस है वो कैसे हटेगी, मैं आपको एक और तरीका बता देती हूँ। आप उसको चाहें तो उसको कर लीजिए, इसको चाहें तो इसको कर लीजिए। अगर आपको बॉडी, तो आप एक वार्म वाटर लीजिए, उसमें आप बेकिंग सोडा एक चम्मच डाल लीजिए, उसमें अपनी कोहनी को भिगोए रखिए, अपनी एल्बो को भिगोए रखिए दस मिनट तक। वार्म वाटर लेना है, बहुत गर्म नहीं होना चाहिए पानी। उसमें अगर आप दस मिनट तक रखते हैं तो जो कोहनी की जो ब्लैकनेस है वो जाने लगेगी।
और आप ये जो स्क्रब है ये भी स्क्रब ट्राई कर सकते हैं, इससे भी ब्लैकनेस बहुत हद तक दूर हो जाएगी। रेगुलर अगर आप वीक में दो बार लगा लेते हैं तो ये बहुत बढ़िया रहेगा। कोहनी में अगर ब्लैकनेस आ रही है तो वो क्यों आ रही है? क्योंकि आप रेगुलर उसको मॉइस्चराइजर नहीं देते। और हमारी जो फोल्ड एरियाज हैं, ये एरिया है, चाहे वो हमारे नीज एरिया हो, है ना, तो ये हमारे एरियाज ऐसे होते हैं जो स्किन को फोल्ड रखते हैं। यहाँ पर हमारे ब्लैकनेस जैसे घुटना है या एल्बो है और भी बाकी एरियाज जहां जहां फोल्ड होते हैं वो ब्लैकनेस रहती है उसमें, क्योंकि उस जगह पे पसीना जो है वो अंदर की तरफ एब्जॉर्ब कर लेता है। और कई बार ऐसा भी रहता है कि हम उसको रेगुलर मॉइस्चराइजर नहीं दे पाते तो वो ब्लैक हो जाती है। और स्किन अधिक समय तक अगर ढकी रहती है, स्किन बहुत ढकी भी नहीं होनी चाहिए। स्किन पर अगर टाइट कपड़े, फिटेड कपड़े पहनते हैं, अगर मैंने ये इतना पहना है तो यहाँ पे मेरा कपड़ा जो होगा वो यहाँ पे आके सिकुड़ जाएगा, नीचे जाके मुड़ेगा, तो ये जो है वो चिपक जाएगा। तो ये सब चिपका नहीं रहना चाहिए, इसीलिए ये मतलब इस जगह पे ब्लैकनेस आने लगती है। हमारे घुटने में भी ब्लैकनेस इसी कारणवश आती है। ओके, तो आपको इन चीजों का ध्यान रखना है और आप ये स्क्रब बना लीजिए। स्क्रब बहुत वर्क करेगा। कॉफी में स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज होती हैं, धीरे धीरे स्किन वाइटिश होती है। स्किन जितनी भी डार्क होती है कॉफी वो कॉफी रिड्यूस करती है, उसको रिकवर करती है। ये देखिए मेरा स्क्रब रेडी है लगाने के लिए, पर मैं उससे पहले थोड़ा सा इसमें और बना के आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसमें क्या क्या मिक्स करा है। मैंने इसमें मिक्स करा है ऑरेंज का पाउडर जो मैंने ऑनलाइन परचेज़ करा है। बहुत सस्ता है, बहुत कॉस्टली नहीं है ये, इसीलिए मैं अभी परचेज़ कर पाई हूँ, इसीलिए आप भी परचेज़ कर पाएंगे, ठीक है। और मैंने यहाँ पे मैंने कुछ दिन पहले से ही मैं ऑरेंज का जो पील होता है, जो छिलका होता है, उसको मैं सुखा रही थी, तो मैंने ये मिक्स करा है उसमें, ठीक है। और मैंने बहुत ज़रा सी टर्मरिक मिक्स करी है, बहुत ज़रा सी, ज़्यादा मिक्स नहीं करी है टर्मरिक भी, क्योंकि किसी किसी की स्किन को सूट नहीं होती है टर्मरिक, तो इसलिए। और मैंने इसमें शुगर का पाउडर भी मिक्स करा है, आप चाहें तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। ओके, तो इसीलिए इतनी क्वांटिटी हो गई है। ये देख रही हैं आप सब लोग, देख रहे हैं आप सब लोग यहाँ पे जो लम्स पड़े हुए हैं ये शुगर के पाउडर के ही हैं। जो लम्स पड़े हुए हैं ये शुगर के पाउडर के ही हैं। तो आप शुगर का पाउडर चॉइस है आपकी, मिक्स करना चाहते हैं नहीं करना चाहते हैं, आपकी चॉइस है।
ठीक है, आप सूखा ही स्टोर करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि सूखा रखने से बहुत दिन चल जाएगा। जब आपको लगाना हो तो आप शहद या कोई ऑलिव ऑयल है या कोकोनट ऑयल है, कुछ भी करके लगा सकते हैं, डाल के लगा सकते हैं, I mean. ठीक है, पानी मत मिक्स करना क्योंकि पानी से वो बात नहीं आएगी। अगर आप स्क्रब लगाते हैं और बॉडी वॉश भी लगा लेते हैं तो ये स्किन इतनी अच्छी हो जाएगी और इतनी गोरी गोरी लगेगी आपको, और आपके जितने भी दाग धब्बे होंगे वो सब रिड्यूस हो जाएंगे और मानो तो ख़त्म ही लगेंगे आपको देखकर। लेकिन हाँ, जो बहुत बड़े स्कार्स हैं वो इसमें थोड़ा दिक्कत होगी कि आपको गायब नहीं लगेंगे, पर फिर भी it's really work. Scrub करें और फिर इसको वॉश कर लें। वॉश सर, स्क्रब सर्कुलर मोशन में करें। कुछ सेकंड्स रखिए बॉडी में, क्योंकि इसकी जो गुडनेस है वो एब्जॉर्ब हो जाए। फर्क आप खुद देख सकते हैं। शुगर, और मैंने ये ऑनलाइन पाउडर मंगाया था ऑरेंज वाला, और कुछ मैंने ऑरेंजेस के छिलके थे मैंने सुखा लिए थे धूप में, उसका पाउडर मैंने मिक्स करा है। और मैंने इसमें टर्मरिक मिक्स करा है, थोड़ा सा टर्मरिक आप क्वांटिटी के अकॉर्डिंग और अपनी बॉडी को जो जितना सूट होगा उसके अकॉर्डिंग ही आप मिक्स करें। तो शुगर में बेसिकली हेल्दियर लुक दिखाता है स्किन, स्किन की हेल्दियर लुक दिखाता है शुगर। और शुगर एक्सीलेंट एक्सफोलिएंट स्क्रब है, जो चाहे ऑरेंज का पील हो, छिलका हो, उसमें बहुत विटामिन सी होता है और वो बहुत अच्छा करता है, और स्किन लाइटनिंग प्रॉपर्टीज होती है ऑरेंज में। टर्मरिक मिला लेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, नहीं मिलाएंगे ये आपका वो है। शुगर भी चॉइसिंग ऑप्शन है। बाकी ये तो स्क्रब अकेला, मतलब ये जो है पाउडर है, पील पाउडर है, ये अकेला ही अच्छा स्क्रबिंग का काम करता है।
अगर आप कहीं धूप से आए हैं तो क्या करेंगे? स्किन जलने लगी है क्या फेस की? धूप से आए हैं तो तो आप ये करिए। अगर आप लोग धूप में नहीं भी जाते हैं तब भी आप इसको यूज करें और फिर आप देखिए आपकी स्किन में क्या क्या होता है। फर्स्ट लेयर वर्क करती है। फर्स्ट लेयर अगर सांस लेने लग जाती है हमारी तो वो अच्छे से रिकवरी, जो हमारी स्किन पे इन्फेक्शंस हुए हैं या कुछ हमने लगाया भी है उसकी वजह से कुछ एलर्जी हुई थी, तो वो सब अच्छा होने लगता है, वो सब ठीक होने लगता है, रिकवर होने लगता है। वॉश करा, फिर वॉश करके मैंने पोंछ लिया है। वन मिनट आपको रुकना है। फिर उसके बाद मैंने आइस क्यूब लगाई है। तो मैंने आइस क्यूब में क्या क्या मिक्स करा है मैं आपको बताती हूँ। आइस क्यूब में मैंने beetroot powder मिक्स करा है। beetroot powder में विटामिन सी होता है, ये ब्लैमिश को रिमूव करता है। ब्लैमिश क्या, दाग धब्बे। मैंने लिया है थोड़ा सा पानी और मैंने थोड़ा सा ये पील डाल लिया है इसमें। उसकी जो गुडनेस है वो पानी के अंदर आ जाएगी। थोड़ा सा टर्मरिक लिया है, इतना जरा सा ही डालेंगे आप भी। ये देखिए, ठीक है। फिर इसको आप आइस क्यूब में चेंज कर लेंगे। इसके लिए भी हम पानी लेंगे ज़रा सा और ये बीट रूट का पाउडर लेंगे ज़रा सा। इसको भी मैंने ऑनलाइन परचेज करा है ऐप्स का। ये देखिए, आप इन दोनों को ही आइस क्यूब में चेंज कर सकते हैं। ओके, चलिए।